Hello students, welcome again. Last lecture के अंदर हम लोगों ने living world में nomenclature को डिस्कस किया था, बायोडाइवर्सिटी के बारे में देखा था और उसके बाद हम लोगों ने बाइनोमियल एंड ट्राइनोमियल nomenclature को स्टडी किया था। आज हम लोग nomenclature से रिलेटेड कुछ टर्म्स देखते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये टर्म्स अगर कहीं लिखा होता है तो बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये क्या है, ठीक है ना। तो उन टर्म्स को हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। जो सबसे पहला टर्म है that is टॉटोनिम्स। टॉटोनिम्स कहने का मतलब क्या होता है? These are the scientific name in which the generic name and the specific epithet are same. जैसा कि हमने nomenclature में पढ़ा था कि जो दो टर्म्स होंगे, जो पहला तो टर्म होगा वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, जेनेरिक नेम, दूसरा किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, स्पेसिफिक एपिथेट। तो अभी तक हम क्या देख रहे थे, ये दोनों के दोनों जो थे वो अलग-अलग थे, बट कुछ कुछ केसेस में, कुछ कुछ के नाम में आप देखिएगा जो जेनेरिक नेम है और स्पेसिफिक एपिथेट है वो दोनों सेम होता है, और सेम होता है तो वैसे nomenclature को, वैसे टर्म्स को हम क्या बोलेंगे, टॉटोनिम्स बोलेंगे, ठीक है ना। What is tautonyms? These are the scientific name in which generic name and specific epithet are same. Generic name यानी पहला और दूसरा जो टर्म था that is specific epithet, वो क्या थे, वो होंगे same. These are the only seen for animal. याद रखिएगा ये प्लांट के लिए एक्सेप्टेड नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ हमें किस में देखने को मिलता है, एनिमल्स में देखने को मिलता है। Plant taxonomists did not, didn't accept them. Plant के जो टेक्सोनॉमिस्ट्स थे उन्होंने इसे एक्सेप्ट नहीं किया है, ये सिर्फ और सिर्फ एनिमल्स के लिए एप्लीकेबल है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम देखते हैं कोबरा, कोबरा का साइंटिफिक नेम है नाजा नाजा। यहाँ सारे रूल्स हैं बाइनोमियल और ट्राइनोमियल nomenclature के, तो यहाँ पे रूल क्या है, जो पहला ले, आ, पहला जो टर्म है वो डिनोट करेगा जेनेरिक नेम, दूसरा टर्म डिनोट करेगा स्पेसिफिक एपिथेट। जो पहला जेनेरिक नेम है वो स्टार्ट होगा कैपिटल लेटर से, दूसरा स्टार्ट होगा स्मॉल लेटर से, यानी स्पेसिफिक एपिथेट स्टार्ट होगा स्मॉल लेटर से, और हैंड रिटन है तो अंडरलाइन होगा, ठीक है ना। सो ये सारे रूल्स हम लोग फॉलो करेंगे। बस यहाँ पे चेंज क्या है, चेंज यही है कि जेनेरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट दोनों सेम है। जैसा कि हम कोबरा एनिमल्स के लिए यूज़ कर रहे हैं तो इसमें आप कोबरा, नाजा नाजा, उसी तरह रैट, रैट के लिए हम क्या साइंटिफिक नेम यूज़ करते हैं, Rattus rattus, black buck gazelle gazelle, toad Bufo bufo, gorilla gorilla gorilla, owl bubo bubo, रेड फॉक्स के लिए वुल्पस वुल्पस, ठीक है ना। यहाँ हम सारा रूल बायोनोमियल nomenclature वाला ही अप्लाई करेंगे, बस यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ जो जेनेरिक नेम है और स्पेसिफिक एपिथेट है दोनों क्या है, सेम है। तो ऐसे साइंटिफिक नेम्स को हम क्या बोलते हैं, टॉटोनिम्स बोलते हैं, ठीक है। आप इसको नोट डाउन कीजिए, फिर ऐसा ही रिलेटेड हम एक और टर्म देखते हैं। सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो टर्म है that is ऑटोनिम्स। जैसा कि हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा, टॉटोनिम्स का मतलब क्या होता है, जो जेनेरिक नेम है और जो स्पेसिफिक एपिथेट है, ये दोनों टर्म अगर सेम होते हैं तो उसे हम बोलते हैं टॉटोनिम्स। ऑटोनिम्स में क्या होता है, ये हम एप्लीकेबल है ट्राइनोमियल nomenclature के लिए। ट्राइनोमियल nomenclature में जैसा कि हमने देखा एनिमल्स में जो तीसरा टर्म है वो सब स्पीसीज को डिनोट करता है। फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म में जो तीसरा टर्म है वो किसको डिनोट करता है, स्ट्रेन को डिनोट करता है। प्लांट में वैरायटी को डिनोट करता है। तो जो ये ऑटोनिम है ये भी ज़्यादातर आपको एनिमल्स में देखने को मिलेगा, यानी हम जो थर्ड टर्म यहाँ यूज़ करेंगे वो जो थर्ड टर्म होगा वो आपका क्या डिनोट करेगा, सब स्पीसीज, क्योंकि अगर एनिमल है तो जो थर्ड टर्म होता है वो किसको डिनोट करता है, सब स्पीसीज को, जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। तो ऑटोनिम्स का मतलब क्या होता है, ये एक ऐसा साइंटिफिक नेम है जिसमें जो थर्ड टर्म है वो थर्ड टर्म बिल्कुल सेम होगा स्पेसिफिक एपिथेट के, ठीक है ना। यानी these are the scientific name in which the name of species and sub species. Sub species हम लोग किसके लिए एप्लीकेबल करते हैं, अप्लाई करते हैं, एनिमल्स के लिए, ठीक है। तो जो स्पीसीज और सब स्पीसीज है वो क्या होंगे, सेम होंगे, सिमिलर होंगे, तो उसे हम क्या बोलेंगे, ऑटोनिम्स बोलेंगे। Clear? They are mostly seen in animals. Animals में ही हम देखने को, हमें देखने को मिलता है, क्योंकि एनिमल्स में ही जो तीसरा टर्म है वो सब स्पीसीज को डिनोट करता है। क्लियर? फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो ह्यूमंस के लिए हम जो जीनस है वो क्या लिखते हैं, होमो, स्पीसीज सैपियंस, और सब स्पीसीज भी क्या होता है, सैपियंस होता है। तो ये जो साइंटिफिक नेम है इसे हम क्या बोलेंगे, ऑटोनिम्स बोलेंगे। उसी तरह गोरिल्ला, गोरिल्ला के लिए तो टॉटोनिम्स भी एप्लीकेबल है और ऑटोनिम्स, यानी दोनों ही है। टॉटोनिम्स कहने का मतलब ये जो जेनेरिक नेम है और स्पीसीज नेम है, यानी स्पेसिफिक एपिथेट है, ये भी सेम है, और स्पीसीज और सब स्पीसीज ये दोनों भी क्या है, सेम है। तो गोरिल्ला, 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 ये किसका होगा, ये होगा गोरिल्ला का। समझ में आ गई बात, ठीक है ना। सो ऑटोनिम्स क्या है, ऑटोनिम्स में क्या होगा, स्पीसीज सब स्पीसीज दोनों सेम होंगे। यहाँ हम देखिए स्मॉल लेटर से ही डिनोट करेंगे, जैसे सब स्पीसीज को लिखेंगे, जैसे स्पीसीज को लिखेंगे वैसे ही सब स्पीसीज को लिखेंगे। बाकी सारा जो बाइनोमियल nomenclature के रूल्स थे वही यहाँ भी लगेंगे। क्लियर? सो ये है आपका ऑटोनिम्स। तो पहला हमने nomenclature से रिलेटेड देखा टॉटोनिम्स, जिसमें जेनेरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट सेम होंगे, और ऑटोनिम्स में क्या होगा, स्पीसीज और सब स्पीसीज क्या होगा, सेम होगा। आप इसको नोट डाउन कीजिए। फिर कुछ और टर्म्स है nomenclature से रिलेटेड, उसे हम देखते हैं। सो स्टूडेंट्स, जो नेक्स्ट टर्म्स हम देख रहे हैं that is synonyms and homonyms. अब ये क्या है? तो सिनोनिम्स हम किसे बोलते हैं? When a single organism have different scientific name. जब साइंटिफिक नेम दिया जा रहा था तब एक सिंगल ऑर्गेनिज्म को बहुत सारे साइंटिफिक नेम अलग-अलग बाय डिफरेंट साइंटिस्ट, अलग-अलग साइंटिस्ट से अलग-अलग साइंटिफिक नेम दिया जा रहा था, तो उससे हम क्या बोलते हैं? Then they are called synonyms. मतलब जैसे मैंगो है तो एक साइंटिस्ट ने कुछ नाम दिया, दूसरे साइंटिस्ट ने नेम टू, तीसरे ने नेम थ्री एंड चौथे ने नेम फोर। तो अगर एक ही ऑर्गेनिज्म का अलग-अलग साइंटिस्ट के द्वारा अलग-अलग साइंटिफिक नेम दिया जाता है तो इसे हम बोलते हैं सिनोनिम्स। ठीक है, तो the one which was earliest is considered valid. मतलब इनमें से जिन्हें जो, अ, सबसे पहले देगा नाम उसे क्या किया जाएगा, वैलिड किया जाएगा, मतलब वही नाम वैलिड होता है। समझ आई बात? तो सिनोनिम्स हम किसके लिए यूज़ करते हैं? ये जो सिनोनिम्स कंसेप्ट है ये हम यूज़ करते हैं वैसे ऑर्गेनिज्म के लिए जिन ऑर्गेनिज्म का अलग-अलग नाम दिया गया था अलग-अलग साइंटिस्ट के द्वारा, और जो सबसे पहले दिए थे उन, उसी को हम क्या करते हैं, वैलिड कहते हैं। ठीक है, दूसरा है होमोनिम्स। होमोनिम्स का मतलब है when different organism have the same scientific name. अलग-अलग ऑर्गेनिज्म का एक ही साइंटिफिक नेम अगर हो रहा है तो ये जो कंसेप्ट है इसे हम क्या बोलेंगे, होमोनिम्स। जैसे मैंगो, पपाया, बनाना, इन तीनों का नाम दिया गया था Mangifera indica. The organism for which the name was assigned first is considered valid. जिस ऑर्गेनिज्म के लिए सबसे पहले ये नाम दिया गया उसी ऑर्गेनिज्म के लिए क्या होगा, वैलिड होगा। समझ में आई बात? सो, जैसे मैंगो के लिए सबसे पहले दिया गया इसीलिए मैंगो का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, Mangifera indica. Clear? So synonyms में क्या होगा, एक ऑर्गेनिज्म का बहुत सारा नाम देगा, और अगर एक ऑर्गेनिज्म का बहुत, सॉरी, एक से ज़्यादा ऑर्गेनिज्म का एक ही नाम है, सेम नाम है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, इस कंसेप्ट को हम बोलते हैं होमोनिम्स। तो these are some of the terms जो कि nomenclature से रिलेटेड है। आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। So students, there are some institutes for nomenclature. उन इंस्टीट्यूट्स को हम देख लेते हैं। So institutes of, institutes, institutes of nomenclature, nomenclature, nomenclature के कुछ इंस्टीट्यूट्स को हम देख लेते हैं। इंस्टीट्यूट्स ऑफ nomenclature, प्लांट्स के nomenclature के लिए कौन से इंस्टीट्यूट्स हैं, तो यहाँ मेंशन करेंगे फॉर प्लांट्स, प्लांट्स के लिए जो इंस्टीट्यूट है वो कौन सा है, I C B N. What is I C B N? It is international, international code of, international code of botanical nomenclature, botanical nomenclature ये प्लांट्स के लिए है। क्लियर? उसी तरह एनिमल्स के लिए कौन सा इंस्टीट्यूट है? एनिमल्स के लिए है फॉर एनिमल्स, एनिमल्स, एनिमल्स के लिए कौन सा इंस्टीट्यूट है? एनिमल्स के लिए है I C Z N, I C Z N. समझ आ ही रहा होगा आपको। International, international code for, code for, यहाँ भी हम लिखेंगे for not of, international code for botanical nomenclature, और एनिमल्स के लिए international code for zoological, zoological nomenclature, nomenclature. Clear? उसी तरह वायरस के लिए भी है इंस्टीट्यूट फॉर वायरसेस, वायरसेस कौन सा है? I C Z, sorry, I C V N. What is I C V N? International, international code for, international code for viral या वायरस nomenclature, nomenclature, ठीक है। और एक और इंस्टीट्यूट है जिसे हम बोलते हैं फॉर, क्यों है, cultivated, cultivated plants. Cultivated plants के लिए कौन सा है? इसके लिए है international, international code for, code for nomenclature of, nomenclature of cultivated plants, cultivated plants.
सो, इसे हम शॉर्ट में क्या लिखते हैं? I C N C P, international code for nomenclature of cultivated plants. यानी जो nomenclature, अ, जो हम प्लांट्स का या एनिमल्स का कर, कर रहे हैं वो कौन से साइंटिस्ट कहाँ के इंस्टीट्यूट से बिलोंग करते हैं? प्लांट्स के लिए I C B N international code for botanical nomenclature है। एनिमल्स के लिए international code for zoological nomenclature है। वायरसेस के लिए international code for virus nomenclature and cultivated plants के लिए international code for nomenclature of cultivated plant. तो these are some institutes of nomenclature. तो यहाँ पे हम लोगों ने nomenclature का जो कंसेप्ट है हमारा वो खत्म कर लिया। आप इसको नोट डाउन करिए, फिर हम आगे पढ़ते हैं। सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो हम देख रहे हैं that is classification. Classification का मतलब क्या होता है पहले हम इसे समझते हैं। Classification is the process of grouping organism. Organism जो, अ, बायोडाइवर्सिटी हम देख रहे हैं हमारे अर्थ का, उसमें अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिज्म हैं। सारे ऑर्गेनिज्म में से सिमिलर तरह के ऑर्गेनिज्म को या अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिज्म को एक ग्रुप में डालना क्या कहलाता है? Classification. What is classification? It is the process of grouping organism on the basis of similarity or differences. Similar character और different character के basis पे organism को group करना क्या कहलाता है? Classification. और classification में जो important term आ रहा है that is taxonomy. What is taxonomy? It is the science which deals with the process and principle of classification. Classification का जो तरीका है, जो प्रोसेस है, जो इसके रूल्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, इनको जो साइंस डील करता है इसे हम बोलते हैं टेक्सोनॉमी। क्लियर? क्लासिफिकेशन क्या होता है? तो क्लासिफिकेशन का मतलब होता है ग्रुप करना ऑर्गेनिज्म को सिमिलर कैरेक्टर, समान कैरेक्टर के बेसिस पे, डिफरेंट कैरेक्टर के बेसिस पे क्या कहलाता है? क्लासिफिकेशन। और इसके नियम को, इसके प्रिंसिपल्स को, इसके तरीके को, इसके प्रोसेस के जो डील करता है उसे हम क्या बोलते हैं? टेक्सोनॉमी। ठीक है, कैरोलस लीनियस को हम बोलते हैं father of taxonomy. Father of taxonomy कौन है? Carolus Linnaeus. फिर एक टर्म आता है सिस्टमैटिक्स। सिस्टमैटिक कहने का मतलब होता है ये जो हम ग्रुप कर रहे हैं ऑर्गेनिज्म को, वो एक सिस्टम में अगर हम करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? सिस्टमैटिक। यानी branch of science which deals with the systematic arrangement of taxa. Taxa का जो सिस्टमैटिक अरेंजमेंट है, जैसे अगर सिस्टमैटिक अरेंजमेंट की बात करें तो हमने ऐसा अरेंज किया है कि जो कैरेक्टर है, जो, अ, ऑर्गेनिज्म का कैरेक्टर है वो बढ़ रहा है, उस हायरार्की में, या ऑर्गेनिज्म का कैरेक्टर घट रहा है उस हायरार्की में। तो ये जो अरेंजमेंट है इसे हम क्या बोलते हैं, सिस्टमैटिक, ठीक है। तो the branch of science which deals with the systematic arrangement of taxa, उसे हम क्या बोलेंगे, सिस्टमैटिक। ये जो वर्ड है, this word is derive from Latin word, कौन सा वर्ड, सिस्टमा, जिसका मतलब होता है इन अ सिस्टम, एक सिस्टम में। The first authentic use of this word was first done by Carolus Linnaeus. पहला जो इसका यूज है वो किसने किया था, कैरोलस लीनियस ने। किस में, अपने बुक में, सिस्टमा नेचर है। याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन आता है कैरोलस लीनियस का कौन सा बुक था, तो Systema Naturae. And the term new systematic was given by Huxley. New systematic term किसने दिया था, हक्सले ने दिया था। क्लियर? तो these are some of the important information about classification, जिसमें आपको टेक्सोनॉमी टर्म पता होना चाहिए और सिस्टमैटिक टर्म पता होना चाहिए। टेक्सोनॉमी क्लासिफिकेशन के रूल्स को डील करता है और सिस्टमैटिक, अ, जो है वो टेक्सा के अरेंजमेंट को डील करता है। क्लियर? आप इसको नोट डाउन कीजिए। फिर हम देखते हैं टेक्सोनॉमी हायरार्की, यानी जो अरेंजमेंट है, सिस्टमैटिक अरेंजमेंट है टेक्सा का, उसे हम देखते हैं। सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम देख रहे हैं टेक्सोनॉमिक हायरार्की। टेक्सोनॉमिक हायरार्की कहने का मतलब क्या होता है, जो अरेंजमेंट देखते हैं हम, जो ऑर्डर देखते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, हायरार्की। लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या कहलाता है, हायरार्की कहलाता है। जैसा कि हम सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं, जैसे सेल, सेल से क्या बनता है, टिश्यू, टिश्यू से organ, organ combines to form organ system, then complete organism. फिर हम इकोलॉजी में इकोलॉजिकल हायरार्की देखते हैं इन्वायरमेंट में, जैसे उसमें आ जाता है ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म से क्या फॉर्म हो रहा है, पॉपुलेशन, कम्युनिटी, ठीक है ना, इकोसिस्टम, बायोम, तो ये सारे जो हैं ये इकोलॉजिकल हायरार्की है। उसी तरह यहाँ टेक्सोनॉमी हम पढ़ रहे हैं तो टेक्सोनॉमिक हायरार्की ये दो तरह का होता है, दो टाइप का है। एक तो ऑब्लिगेट सेवन है इसमें, ये ही आपको पढ़ना है, ये जो इंटरमीडिएट कैटेगरी है ये आपको नहीं पढ़ना है। इसमें से सिर्फ एक जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे क्वेश्चन पूछा हुआ है NEET में, इसलिए इस सारे को लिख दिए हैं, इन सब का ज़रूरत नहीं है, इसमें से जो इंपॉर्टेंट है हम आपको उसको सर्कल कर देंगे, ठीक है। सो जो ऑब्लिगेट कैटेगरी जो ज़रूरी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये कि जो सबसे बड़ा लेवल आ जाता है that is kingdom. Kingdom सबसे बड़ा होता है। फिर आता है फाइलम। फाइलम हम एनिमल्स के लिए यूज़ करते हैं, प्लांट के लिए हम डिवीज़न। दूस-, फिर तीसरा हो जाता है क्लास, फिर ऑर्डर, फिर फैमिली, फिर जीनस, फिर स्पीसीज। जिस तरह हम देखते हैं सेल से क्या फॉर्म हो रहा है, tissue, organ, organ system, organism, उसी तरह यहाँ स्पीसीज, स्पीसीज से फॉर्म होगा जीनस, जीनस से फैमिली, फैमिली से ऑर्डर, ऑर्डर से क्लास, क्लास से फाइलम या डिवीजन एंड then kingdom.
इन सब के बीच का कुछ कैटेगरी है जो हम यहाँ मेंशन किए हैं। जैसे किंगडम से पहले जो आ रहा है that is life, domain, sub domain, series, sub series. उसके बाद आता है super kingdom, sub kingdom, then आता है किंगडम, फिर उसके बीच आता है super phylum, sub phylum, then आता है फाइलम के लिए और डिवीजन के लिए, फिर हम super division, sub division, and then फिर आएगा क्लास से पहले super class, sub class, infra class, और फिर आएगा क्लास, एंड then फिर super order, sub order, super family. यहाँ जो इंपॉर्टेंट है वो ये है ट्राइब। ट्राइब किसके बीच आएगा? ऑर्डर और फैम, सॉरी फैमिली और जीनस के बीच आ रहा है। इसके बीच क्या आएगा? ट्राइब आएगा, जो आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो फैमिली और जीनस के बीच कौन सा हायरार्की आएगा? Tribe, then super genus, sub genus, फिर सुपर स्पीसीज, सब स्पीसीज या सब वेराइटी बोलिए या सब स्ट्रेन बोलिए। क्लियर? तो these are the category. इसमें जैसे हम स्पीसीज की बात करें, हम एक एक करके सबको डील करेंगे, स्पीसीज कंसेप्ट, जीनस कंसेप्ट, सबको एक एक करके समझेंगे। यहाँ बस याद ये रखिएगा, जैसे जैसे हम स्पीसीज से किंगडम की तरफ बढ़ेंगे, जो सिमिलर कैरेक्टर है वो क्या होगा, घटता जाएगा, और जैसे जैसे हम किंगडम से स्पीसीज की तरफ बढ़ेंगे, सिमिलैरिटी क्या होगा, बढ़ता जाएगा। Clear? So this is taxonomy hierarchy. आपको ये जो सीक्वेंस है ये आपको याद रखना है। जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है टेक्सोनॉमी हायरार्की का वो क्या है, स्पीसीज, और सबसे बिगेस्ट यूनिट क्या है, किंगडम। क्लियर? तो स्पीसीज फॉर्म करता है जीनस, जीनस से फैमिली, फैमिली से ऑर्डर, ऑर्डर से क्लास, क्लास से फाइलम और देन किंगडम। एक एक करके हम सबके बारे में डिस्कस करते हैं, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने देखा ये सेवन ऑब्लिगेट कैटेगरी है। तो सेवन ऑब्लिगेट कैटेगरी जो हम देख रहे हैं वो क्या क्या है, species, genus, family, order, class, phylum, kingdom. ठीक है, इनमें ये हमेशा याद रखिएगा जो कॉमन कैरेक्टर है वो स्पीसीज से किंगडम की तरफ जाएंगे तो क्या होगा, डिक्रीज होगा, बट जनरल कैरेक्टर इंक्रीज होगा। और जैसे हम किंगडम से स्पीसीज की तरफ मूव करते हैं तो जो कॉमन कैरेक्टर है वो बढ़ता है, बट जनरल कैरेक्टर क्या होता है, डिक्रीज होता है। इस पॉइंट को हमेशा याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। मैंगो की बात करें तो मैंगो का किंगडम क्या है, प्लांटी। मैंगो प्लांट है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, डिवीज़न या फाइलम, डिवीज़न यूज़ करेंगे, ठीक है ना। कौन सा डिवीज़न हो जाएगा, एंजियोस्पर्मी। क्लास डाइकॉटिलिडन, यानी दो कॉटिलिडन होंगे। Order Spindalis, family Anacardiaceae, genus Mangifera और स्पीसीज इंडिका। जैसा कि हम जानते हैं कि ये दोनों क्या रिप्रेजेंट करते हैं, biological name. Mangifera indica is the scientific name of mango. उसी तरह हाउस फ्लाई, ये किस में आता है, एनिमालिया किंगडम में आता है। इसका जो फाइलम है वो क्या है, आर्थ्रोपोडा।
Class Insecta, order Diptera, family Muscidae, genus Musca और जो स्पीसीज है वो क्या है, डोमेस्टिका, ठीक है। और साइंटिफिक नेम क्या है, मुस्का डोमेस्टिका। उसी तरह वीट की बात करें तो किंगडम प्लांटी, जो फाइलम, सॉरी जो डिवीजन है वो क्या हो जाएगा, Angiospermae, then class Monocotyledon, order Poales, family Poaceae, जो जीनस है वो ट्रिटिकम और जो स्पीसीज है वो aestivum, and Triticum aestivum is the scientific name of wheat, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, जो सेवन ऑब्लिगेट कैटेगरी है उसको डिनोट करते हैं। आप इन इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम देखते हैं what is taxon. So students next हम देखते हैं टैक्सॉन। टैक्सॉन का जो प्लूरल, प्लूरल फॉर्म है उसे हम क्या बोलते हैं, टैक्सा। तो what is taxon? Taxon is the basic unit of classification. जो हम लोग क्लासीफाई कर रहे हैं, जो हम ग्रुपिंग कर रहे हैं, उसका जो बेसिक यूनिट है उसे हम क्या बोलते हैं, टैक्सॉन बोलते हैं। इसे हम इस, इस तरह से समझते हैं, जैसा कि हमने एक कैटेगरी पूरे के पूरा जो हमारा टैक्सोनॉमी है उसे हमने कैटेगरी प्रोवाइड किया है, जैसे एक कैटेगरी स्पीसीज, दूसरा genus, family, order, class, phylum, kingdom. तो इस, इन सबको हम क्या बोल रहे हैं, टैक्सोनॉमिक कैटेगरी। क्लियर? ये जो टैक्सोनॉमी हायरार्की है इसमें जो हर एक कैटेगरी है इसे हम एक साथ क्या बोल रहे हैं, टैक्सोनॉमिक कैटेगरी बोल रहे हैं। क्लियर? उसी तरह जैसे किंगडम, ह्यूमंस के लिए ह्यूमन का जो किंगडम है वो क्या है, एनिमालिया। फाइलम क्या है, Chordata, class Mammalia, order Primata, family Hominidae, genus Homo, species sapiens, ठीक है। तो ये जो एनिमालिया, कॉर्डेटा, मैमेलिया, ये सारा जो है इसे हम क्या बोलते हैं, टेक्सॉन या रैंक। यानी हर कैटेगरी का जो आपको, अ, स-, अ, स्ट्रक्चर, जो आपको, अ, एनिमालिया, कॉर्डेटा, ये सारे जो चीज़, चीज़ें, ये सारे जो टर्म्स मिल रहे हैं, इसे हम क्या बोल रहे हैं, टेक्सॉन या रैंक। यानी हर कैटेगरी को जो रैंक प्रोवाइड किया गया है उसे हम क्या बोल रहे हैं, टैक्सॉन, और इसका प्लूरल क्या हो जाएगा, टेक्सा। समझ में आ गई बात? यानी ये जो कैटेगरी है इसे हम टैक्सोनॉमिक कैटेगरी बोलेंगे और हर टैक्सोनॉमिक कैटेगरी को जो रैंक प्रोवाइड किया गया है यहाँ ये मेंशन्ड है। Clear? So this is all about taxonomy hierarchy. समझ में आ गई बात? अब इसके साथ ही हमारा आज का जो लेक्चर है वो खत्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में जब हम मिलेंगे तो हम स्पीसीज के कंसेप्ट को समझेंगे, जीनस के कंसेप्ट्स को डिटेल में स्टडी करेंगे। विद this आज का जो हमारा लेक्चर है वो ओवर होता है। Thank you.